नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर और मैं हूं आपके साथ गुलिस्ता। हांगझोउ एशियाई खेलों की कुश्ती टीम के लिए रविवार को बजरंग और विनेश का नाम भेज दिया गया। इन दोनों के भार में हुए ट्रायल में जीतने वाले विशाल कालीरमण और antim panghal की एंट्री बतौर स्टैंड बाय भेजी गई है। वहीं रविवार को आईजी स्टेडियम में हुए एशियाई के ट्रायल में सबसे बड़ा उलटफेर टोक्यो ओलंपिक के रजत पदक विजेता रवि कुमार की हार के रूप में हुआ। इस हार के साथ रवि एशियाई की टीम से बाहर हो गए। भारतीय ओलंपिक संघ की तदर्थ समिति की ओर से एशियाड के दो दिवसीय ट्रायल सफलतापूर्वक कराए जाने के बाद रविवार को ही पुरुष फ्री स्टाइल ग्रीको रोमन महिला वर्ग के 18 भार वर्गों की एंट्री भेज दी गई। Bajrang-Vinesh की समिति ने एशियाई एशियाड की टीम में सीधे प्रवेश दिया था, लेकिन समिति ने सभी को 18 भार वर्ग में स्टेट बाय पहलवानों के नाम भी भेजे हैं। Bajrang-Vinesh के भार को छोड़ 16 भार वर्गों में ट्रायल में दूसरे स्थान पर रहे पहलवानों के नाम भेजे गए हैं। टीम में शामिल पहलवानों में किसी कारणवश एशियाड में खेले खेलने नहीं जाते हैं तो उनकी जगह स्टेट बॉय को मौका मिल सकता है। बता दें कि रविवार को हुए ट्रायल में सत्तावन भार वर्ग में कड़ा मुकाबला हुआ। रवि कुमार को पहली बार ही बाउट में महाराष्ट्र के आतिश तोड़कर 8 से 20 के स्कोर पर चित कर दिया। रवि पिछले कुछ वक्त से चोटिल चल रहे हैं। वो तीसरे अंतर्राष्ट्रीय रैंकिंग टूर्नामेंट में भी नहीं खेले थे। इस भार में राष्ट्रमंडल खेलों के स्वर्ण पदक विजेता राहुल आवारे को भी हार का सामना करना पड़ा। एशियाई चैंपियन अमन सेहरावत ने फाइनल में हुए राहुल को आसानी से हराया। इसमें पहले सेमीफाइनल में अमन ने शुभम को कड़े संघर्ष से हराया। अमन ने कहा कि वो पहले शुभम से तीन बार हार चुके थे, लेकिन इस बार वो मौका नहीं छोड़ना चाहते थे। रवि की हार से अमन को भी हैरानी हुई। बता दें वहीं बजरंग के भार में विशाल कालीरमण ने फाइनल में रोहित को आसानी से हराया। इससे पहले Bajrang-Vinesh को टीम में सीधे शामिल किए जाने पर अदालत गए सुजीत को हार का सामना करना पड़ा। विशाल ने जीत के बाद कहा कि अंतिम और सुजीत की लड़ाई में वो भी शामिल है। सभी खिलाड़ियों को एशियाई खेलों में का पदक जीतने का सपना होता है, लेकिन वो ट्रायल जीतकर भी टीम में नहीं है। अंतिम सुप्रीम कोर्ट जा रही है, वो भी उनके साथ है। उनके माता-पिता और परिजन न्याय के लिए आईओ दफ्तर के बाहर धरना दे रहे हैं। जब तक न्याय नहीं मिल जाता है तब तक उनकी लड़ाई जारी रहेगी। 74 भार वर्ग में दिल्ली के साथ यश ने राष्ट्रमंडल स्वर्ण पदक विजेता नवीन, 86 में टोक्यो ओलंपियन ओलंपियन दीपक पुनिया ने यूपी के ज्योति कुमार को पाँच तीन से 97 में हरियाणा के विकी ने गौरव बालियान को 125 भार वर्ग में हरियाणा के सुमित ने आशीष को हराकर एशियाड टीम में जगह बनाई। ज्योति ने दीपक को कड़ी टक्कर दी। तीन चार के स्कोर पर उन्होंने फैसले को चैलेंज किया जो उनके खिलाफ गया उससे, जिससे वो तीन पाँच के अंतर में हार गए। फिलहाल के लिए इतना ही। जुड़े रहिए इंडिया न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ। धन्यवाद।